दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। इस्तकबाल है आप लोगों का चैनल में। दोस्तों जो लास्ट वीडियो थी वो आपको याद है, हमने मोहल्लम खास के ऊपर बनाई थी, जिसमें हमने बताया था कि उससे लेने से जो है किस तरह से आपको ताकत मिलती है, बीमारियों से लड़ने की आपकी इम्यूनिटी पावर जो है स्ट्रांग होती है। आज उसी सीरीज़ में अभी जो हम देख रहे हैं बहुत से हमारे पास ऐसे पेशेंट्स आ रहे हैं जिनको जो है बलगम, खांसी वगैरह की समस्या रहती है, तो उसी से रिलेटेड जो है आज की ये वीडियो है। ये वीडियो जो है आपके फेफड़ों को, जिसे हम लोग लंग्स कहते हैं, उसको ताकत देगा और आपको चाहे सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो या फिर पुरानी से पुरानी किसी भी तरह की खांसी हो, इवन ट्यूबरक्लोसिस तक की खांसी के अंदर ये बेहतरीन काम कर जाता है। ये है New Shama का jiwan baksh। बहुत ही पुराना सिरप है, पहले भी बहुत यूज़ होता था और आजकल बहुत ही ज़्यादा यूज़ हो रहा है जब से ये कोरोना वाली प्रॉब्लम आई है। इसके साथ साथ जो खांसी या बलगम हो जाती है, चेस्ट में जो इन्फेक्शन हो जाता है या लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है, उससे रिलेटेड बुखार भी आना शुरू हो जाता है, तो उसमें भी बुखार में भी ये काम करेगा। आप इसके साथ साथ सिर्फ एक पैरासीटामोल जब आपको ज़रूरत हो तब आप ले सकते हैं। और इसके साथ साथ मलेरिया के बुखार का तो ये स्पेशलिस्ट है ये सिरप, ठीक है ना। इसके साथ साथ रिकेट्स, ये आप देखेंगे, ये रिकेट्स जो है ना, ये एक बच्चों की प्रॉब्लम होती है जो कि विटामिन डी और कैल्शियम की डिफिशिएंसी की वजह से होती है, जिसमें छोटे बच्चे जो होते हैं ना, उनमें जो है मूवमेंट की प्रॉब्लम आती है, मतलब हाथ पैर जो हैं थोड़े टेढ़े हो जाते हैं और बच्चों को चलने में परेशानी होती है और हाथ पैर की मूवमेंट करने में भी उन्हें परेशानी होती है। तो इस तरह की प्रॉब्लम में भी ये बहुत बढ़िया काम करता है, ख़ासतौर पे बच्चों के लिए। मतलब कि खांसी, जुकाम, बुखार और बच्चों की कैल्शियम विटामिन डी की डिफिशिएंसी में ये काम करता है। अब इसमें क्या हर्ब्स डाले हुए हैं, तीनों भाषाओं में दे रखा है, इंग्लिश में है, उर्दू में है और हिंदी में है। इसमें सब डिटेल दे रखी है। बाकी फार्मूला मैं आपको फटाफट बता देता हूँ इसका। इसमें लगभग 45 तरह की जड़ी बूटियाँ डली हुई हैं और मैं आपको पहले बताया था हूँ, ये दोबारा से एक नॉन वेज सिरप है, इस चीज़ का मैं आप ध्यान रखिएगा। इसमें तीन चीज़ें खासतौर पे नॉन वेज डली हुई हैं, एक तो चिकन है इसमें, गोट का मीट है और क्रैप्स है। ये तीन चीज़ें इसमें डली हुई हैं। वेजिटेरियन में मैं आपको बताता हूँ, ये इतना बेहतरीन सिरप है, मैं इसमें से कुछ खास जड़ी बूटियाँ जो जिसमें डली हुई हैं वो आपको बताता हूँ। और ये जड़ी बूटियों का अलग से हर कंपनी सिरप या माजून जो है वो बनाती है। मतलब इसमें कंपनियां अगर 10 तरह के माजून बनाती हैं तो वो 10 के 10 माजून का कम्बिनेशन सिर्फ इस एक सिरप में आ रहा है। ये इसकी खास खासियत है। जैसे इसमें असलासूस डला हुआ है, इसमें बनफशा डला है, बनफशा का अलग से खांसी का सिरप आता है वो इसमें डला हुआ है। इसमें चिरायता है, चिरायता का सिरप भी आता है, पाउडर भी आता है। नीलोफर है, नीलोफर का भी सिरप आता है। गुले सुर्ख है, इसमें गौजबन है, गौजबन बहुत सी कंपनियां बनाती हैं ताकत के लिए। इसमें किशनीज है जो जुकाम की लगभग सभी दवाइयों में पाया जाता है। इसमें खस है, खस इस समय बहुत ज़्यादा सेल हो रहा है, सिर्फ खांसी की बीमारी को ठीक करने के लिए। इसमें कासनी डला हुआ है, इसमें सपिस्तन है, लौक सपिस्तन के नाम से हमदर्द का जो है वो माजून आता है। इसमें उन्नाब है, उन्नाब भी सिरप आता है खांसी और जुकाम के लिए। इसमें उस्तुखदर डला हुआ है, उस्तुखदर देलवी कंपनी का भी आता है कैप्सूल फॉर्म के अंदर और आपके माजून फॉर्म के अंदर। इसमें ज़ाफ़रान डला हुआ है। तो मोटे तौर पे मैंने आपको बता दिया जो इसमें हर्ब्स डली हुई हैं वो हर्ब्स इतने स्ट्रॉन्ग हैं कि वो सारी जो हर्ब्स हैं कंपनियां उनका एक एक जो है माजून या सिरप बना के सेल करती है, सिर्फ एक एक चीज़ का। और वो सारी जितनी भी दस मेन चीज़ हैं वो सारी इसके अंदर डली हुई हैं। ये इस शरबत की खासियत है। इसकी जो डोसेज है वो मैं आपको बताता हूँ, फ्रंट पे लिखी हुई है। डोसेज जो है सिर्फ तीस एम एल आपने दो बार लेना है। तीस एम एल दो बार एक कप गर्म पानी में डाल के आप कभी भी ले सकते हैं, सुबह और रात को। नाहर मुँह यानी कि आप बिना कुछ खाए पिए भी ले सकते हैं या खाना खाने के एक दो घंटे के बाद भी ले सकते हैं। बॉटल कैसी है वो मैं आपको जल्दी से इसे दिखा देता हूँ। ये देखिए, इस तरह की बॉटल होती है। पिछली वाली जो मुअल्लम खास थी वो बिल्कुल रेड कलर की थी और ये लगभग ऑरेंज कलर की, नारंगी कलर की बॉटल होती है। जो मैंने आपको परेशानियां बताई हैं वो सारी परेशानियां इस बॉक्स पे लिखी हुई हैं, बॉटल के ऊपर भी लिखी हुई हैं। इसका जो प्राइस है कुछ खास नहीं है, लगभग ढाई सौ रुपये के आसपास ये पड़ता है आधे लीटर की बॉटल। और ये आप एक बार लेंगे तो शायद एक बॉटल आपके पंद्रह से बीस दिन चल जाएगी और आपको यकीनन आराम ज़रूर होगा इससे। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की जानकारी jiwan baksh के बारे में, जो कि New Shama कंपनी का आता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, शेयर और फॉरवर्ड ज़रूर करिएगा। बाकी आपको नज़दीकी जो है आयुर्वेदिक यूनानी दुकान पे मिल जाएगा, क्योंकि काफ़ी पुराना सिरप है और शमा की दवाइयाँ जो है लगभग हर दुकान पे मिल जाती हैं। फिर भी कोई परेशानी हो तो लास्ट में बुकिंग का लिंक दिया गया है, आप बुकिंग भी इस पर जाके कर सकते हैं। तो अभी के लिए खुदा हाफिज़, शबा।